मेरे अपनों ने धक्का मारा मुझे डुबोने के लिए फैदाया हुआ साहब मैं तैरना सिग्या नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अभिशेक और आप हैं हेल्पिंग अभी चैनल पे को पहले भी मैंने विडियो बनाई हैं इमेल कैसे फाइν करना है और कैसे आपको do extract करना है तो यह जो मैं आज पूल बता रहा हूं आपको यह ही जवर्दस फूल है और ऐटा एंट्री करें जब आउब करते हैं जब इमेल को extract करते हैं Find Out करते हैं तो तो पहले भी मैंने इस पर वीडियो बनाया है और आप उसको चाहिए तो देख सकते हैं बेसिक्स देख सकते हैं कैसे हम गूगल पर सर्च करते हैं और कैसे आप डेटा एंटी का वर्क करके आप क्लाइट को दे सकते हैं तो आज का जो यह टूल है वो सेंस टूल है और सेंस टूल में क्या है कि सिंपली आपको ड्रैग और ड्रॉप करना है उसके बाद सेंप प्रॉसेस और फिर वहां से आटोमेटिकली वह ग्रैप कर लेगा जो भी स्क्रैप होता है उसको स्क्रैप करके आपको देदेगा और आपको सिर्फ उसको copy करना है और paste कर देना है बस तो यह जो tool है बहुत ही जवर्दस tool है और आपको काफी मदद करेगा data entry के काम के लिए मैंने desktop पूरा बताया है आप उसको जा करके follow कर सकते हैं बहुत ही helpful video है मुझे आशा है कि आपको यह पसंद आएगी video अगर पसंद आ कर दोस्तों मैं हूँ अभिशेक और आज मैं आपको बहुत ही एक जबरदस tools के बारे में बताने वाला हूं जैसे कि आप बहुत ही जल्दी email को extract कर सकते हैं क्या होता है कि कभी हम लोग जब sites कोलते हैं तो हमें यह bookmark बार जो है वो नहीं दिखता है तो इसके लिए सबसे प bookmark बार जो है वो दिख जाएगा अब हमें एक टूल के बारे में सर्च करना है जिसको हम लोग कहेंगे सेंस टूल एस है और एंटर दबाएंगे तो यहां पर हमें एक site मिलता है intel-sw.com इस पर आपको क्लिक करना है और यहां पर आपको टूल दिखेगा सेंस टूल बहुत ही जबरदस्त है बस कुछ नहीं करना है इसको आपको बस क्लिक करके यहां पर drag and drop कर देना है जैसे आप यहां से drag and drop करते हैं आपको यहां पर आ चुका है बुकमार बार में अब हमें जो है वो search देखिए कैसे हम लोग करते हैं search और search करने के साथ हम लोग कैसे email को extract बहुत ही जल्दी कर सकते हैं तो अब जैसे कि मैं search करता हूं जैसे ही आप देखेंगे कि मैंने यहां पर artist india और at the rate gmail.com यह पहले मैं बता चुका हूं कि कैसे आपको use करना है quotation का use करके आप फाइंड आउट कर सकते हैं मेरे पहले का वीडियो भी देख सकते हैं तो आपको यह पीच खुला है इसमें का control left दबाएं और at the rate करके आप वो चाहे तो आप देखेंगे कि आपको email दिख जाएगा जहां जहां भी है ठीक है अब इसको extract करना है तो हमें sense tools पर जाना है काफी options है आपको सिर्फ यहां पर extract emails है बस इस पर click करना है जैसे आप extract emails पर click करते हैं तो आपको यह काफी emails यहां पर जो भी है यहां पर जो भी emails आपको दीख रहे हैं वो यह page से extract किया गया है ओके हमें अगर और भी चाहिए तो next page में चले जाते हैं अगें हम लोग क्लिक करते हैं extract emails अब देखिए जो इसने पहले सर्च किया था पहले page का यहां पर दूसरी page का यहां पर है तो आप इसक भी अपने notepad वेरा में इसको save कर सकते हैं और जिस location का जहां पर भी आपको चाहिए आराम से आप email को extract कर सकते हैं तो यह तो sense tool जो हम लोग use कर रहे हैं बहुत ही आसान है बस आपको आना चाहिए कैसे email को extract करना है अब हम लोग कि देखेंगे कि next अगर हम लोग search करना चाहते हैं तो website लिखेंगे हम लोग दिखेंगे website facebook.com को डेक्शन के अंतर हम लोग डाल देते हैं कि email.com ओके बीच में हम लोग डाल देते हैं और लेकि मुझे और भी search करना है सिर्फ एक email नहीं है में एक से ज़्यादा email अगचाहिए तो कैसे search किया जाएगा यहां पर देखेंगे याहू ओके इसमें आपना है तो और भी add कर सकते हैं hotmail वेरा डाल सकते हैं के एंड़ msn.com और मैं search करना चाहता हूँ designer मुझे designer चाहिए ओके website facebook.com देंगे और protection का यूज करते हुए Gmail yahoo hotmail वेरा जो भी है आप इस पर click कर देंगे जैसे ही आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके पास बहुत सारे यहां पर emails जो है वो खुल चुके है ठीक है में sense tool का यूज करना है extract email और देखेंगे यहां पर email है यहां पर आ चुका है ठीक है आप देख सकते हैं यहां पर डिफरेंट जैसे Gmail है यह हूँ है MSN है यह आपको डाल दिया है यहां पर आप अराम से copy करेंगे को आप सर्च कर सकते हैं इसी तरह अगर हमें Facebook है पर खौटा देते हैं लिंग्डीन डाल देते हैं अब लिंग्डीन डाले है अब यहां से sense tool पर जाएंगे एक्स्ट्रेक्ट इमेल करेंगे और यहां पर हमारा जो है यह एक्स्ट्रेक्ट कुछ चुका है ठीक है इसे भी आप यहां से सिधा copy करके कर लेंगे अपना वाज से सेव कर लेंगे तो बस आपको क्या find out करना है वह आपको पता होनी चाहिए एक और तरीके से सर्च कर सकते हैं वेबसाइट लिखेंगे लिंक्डिन founder at the email.com इंडिया मैं हटा देता हूं मैं कहीं से भी कर सकता हूं और मैं सर्च करता हूं तो यह जो चीज है आपको यहां पर दिखेगी ठीक है फांडर हो आप यहां पर तूल में जाएंगे एक्स्ट्रेक्ट इमेल करेंगे और आपको यह जो नीचे जो देख करने यह अल्रडी पहले का है तो इसे मैं यहां से कैंसल करता हूं जाओंगा एक्स्ट्रेक्ट इमेल हमारा पहले से जो था वो हट गया और नया वाला जो है वो आगया हमारे पास इतना इमेल आ चुका है ठीक है पाउंडर की जगह आप सी ओ भी डाल सकते हैं ठीक है सेंस टूल में जाएगा एक्स्ट्रेक्ट इमेल करना है और यह सिंप्ली आपको निकालना है देखिए कितना अच्छा टूल है जो कि आप बहुत ही आराम से आप इसको यूज करेंगे बस हमारी पीछली वीडियो को आ मिलते हैं अगले वीडियो के साथ जल्दी दुआओं में याद रखना सारी जहांस अच्छा है इंदुस्ता हमारा जैहिंद